first of all i'm को एद मुबार्ड यूर वन अफ दल लगी परसन अगर आप पाकिस्तान से हैं और अपने गुजार रहे हैं अपनी फैमिली के साथ अपने पैरंस के साथ अपने बेहन बाइयों के साथ अपने फ्रेंट्स के साथ आप ये गुजार रहे हैं So you are one of the lucky person आप इन feelings के बारे में उन से पूछ सकते हैं जो यहाँ तो foreign countries में हैं या अपने मुलक में रह के different cities में jobs करते हैं और उनका मिलना या जो armed forces हैं जो army हैं उनका मिलना अपनी family से इन events पे मुश्किल हो जाता है आपके feelings उन से पूछ सकते हैं कि यह feelings कैसे होते हैं इस इस दा मेजर events in our society तो यह events ऐसे होते हैं कि इन events पे दिल करता है कि आप अपनी family के साथ यह events गजारें तो आगर आप यह पाकिसान से वीडियो देख रहे हैं और आप अपनी family के साथ हैं और यह events आप अपनी family के साथ यान इद अपनी family के साथ गजार रहे हैं तो यह आप आप अफ तालग की person आप अगर यहां होते यहां किसी भी foreign country में होते तो आप यह बहतर समझ सकते कि feelings कैसी होती हैं बाराल पर्देशियों में तो वैसे भी पर्देशियों की एद कुछ हास नहीं होती बस formality पूरी की जाती है लेकिन मेरी एद तो है कल से शुरू हो गई थी जब मैं गिरा था तो कल से मुझे चांद तारे नजर आने लग पड़े अगर मेरी तो वैसे भी कुछ ज्यादा ही अच्छी गुजरेगी बिकरज पेन काफी ज्यादा फिर हो रही है बिकरज कल मैं lecture दे रहा था कि never give up लेकिन वो रात को यह सब कुछ भूल किया इतनी सख दर्द हो रही थी कि बरदाश बाइर थी तो बिकरज कल जहम जो है न ताजा ताजा था तो इस वज़ा से कल इतना हास पता नहीं चला लेकिन अभी महसूस हो रहा है कि धर्द हो रही है अभी मतलब अभी ओर डिफरंट प्लेसिस जो है एक्स्पोर हो रही है जो कल नहीं होई थी कि यहां पर भी जहम है यहां पर भी है कल ताजा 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 था तो इतना नहीं पता चला लेकिन मुझे रात को फील हुआ कि कहीं और जगापे भी मुझे लगी है जिनका मुझे कल पता ही नहीं चला तो बारहल एद मुबारक आप सबको और रोमेड करता हूँ कि आपकी ये एद बहुत ही अच्छी गुजरे और मेरी बेस प्रेशिस हैं आपके साथ और बड़ी एद हैं गोशोस्त बकरे शकरे इकठे करें और खुब इंज्वाय करें खुब पार्टी करें और मेरी तरफ से आप सबको इद मुबारक